Hello and welcome to CMC Indore. अभी जनता के दिमाग में एक बात बहुत ज़्यादा बैठ गई है कि भैया अब अगर हम 2000 रुपए से ज़्यादा का ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेंगे, किसी को 2000 रुपए से ज़्यादा अगर हम भेजेंगे upi के थ्रू, तो हमको 1.1% का चार्ज जो है वो एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, जिसको आप सर चार्ज भी बोल सकते हो। इसको लेकर अभी अभी एनपीसीआई ने अपना रुख साफ किया है और क्लियरली ये बोला है कि ऐसा कुछ नहीं है, चार्ज तो लगेगा लेकिन वो किस तरह से लगेगा वो हम अभी डिटेल में जानेंगे। तो देखो भैया, सबसे पहले तो देख लेते हैं एनपीसीआई के बारे में। तो National Payment Corporation of India इसका फुल फॉर्म है। एनपीसीआई के तहत ही upi आता है। upi मतलब यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, और ये जो एनपी ये जो एनपीसीआई है ये आरबीआई के तहत आता है, ठीक है। अब एनपीसीआई ने 2000 रुपए से अधिक के मर्चेंट पेमेंट पर पीपीआई चार्ज लगाने की बात करी है। पीपीआई का फुल फॉर्म होता है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। इसकी बात करी है कि भैया 2000 से ऊपर का अगर आप आप जो है पेमेंट करते हो तो आपको इतना पैसा जो है कटेगा, मतलब 1.1% चार्ज जो है आपको देना पड़ेगा। अब इसको लेकर आम जनता बहुत ज्यादा परेशान होगी, क्योंकि आजकल आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि कैश बहुत कम लोग रखते हैं, डिजिटलाइजेशन बहुत ज्यादा हो गया तो लोग ऑनलाइन पेमेंट बहुत ज्यादा करते हैं, छोटे छोटे ट्रांजैक्शन भी लोग ऑनलाइन करने लगे हैं। यहां पर चार्ज जो है वो 0.5 से 1.1% की बात करी गई है। upi के जरिए 2000 रुपए से ज्यादा के ट्रांजैक्शन पर 1.1% प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट यानी पीपीआई लगाने का सुझाव दिए जाने का जिक्र किया गया था, लेकिन यहां मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर देय होगा। ये हम जैसी आम जनता को नहीं देना है। इस चीज से आप लोग बिल्कुल भी बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए कि भैया आम जनता को ये पेमेंट नहीं करना है। कई लोगों के दिमाग में ये चीजें चल रही थी कि भैया आम जनता जो है अब पेमेंट करेगी तो किस तरह से हम इसको मैनेज करेंगे, हमको तो बहुत ज्यादा पैसा देना पड़ जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है। अब पहली बात तो ये है कि भैया देखो, हम जब पेटीएम वगैरह यूज करते हैं तो आपको आपने पेटीएम वॉलेट सुना होगा, ठीक है। पेटीएम वॉलेट नॉर्मली जो है जब हम upi ट्रांजैक्शन करते हैं तो हम बैंक अकाउंट से बैंक अकाउंट में पैसा भेज देते हैं, उस पर हमको कोई चार्ज देना नहीं पड़ता है। लेकिन जब हम दुकान में जाते हैं तो हम जब पेटीएम वॉलेट का यूज करते हैं, पेटीएम वॉलेट में क्या होता है, सबसे पहले आपको वॉलेट में पैसे डालने पड़ते हैं। मान लो 2000, 3000, 4000 आपने वॉलेट में डाल दिया। अब जब आप पेमेंट करोगे कहीं पर तो आपको कोई कोड वगैरह ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है, बैंक अकाउंट का कुछ भी आपको वहां पर डालने की ज्यादा जरूरत नहीं, कोड वगैरह आप डायरेक्टली वॉलेट से पेमेंट कर सकते हो, है ना। आप लोग ऑनलाइन पेमेंट अगर करते हो तो आप लोग को बहुत अच्छे से पता होगा। तो पेटीएम वॉलेट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर पेटीएम वॉलेट से जब आप, आप कहीं पेमेंट करोगे किसी दुकान पर तो आपको वो एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है। मान लो आपने 2000 की जगह 3000 का पेमेंट कहीं पर कर दिया किसी दुकान में कोई सामान लेकर, अब जो दुकानदार है वो आगे चल के पेमेंट करेगा, ठीक है। वो आगे चलकर मान लो 3000 का सामान लिया है, उस 3000 पे 1.1% का पेमेंट जो है वो मर्चेंट करेगा।
आपको नहीं करना है, ठीक है, आपको नहीं करना है, मर्चेंट जो है वो पेटीएम को करेगा वो पेमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कंफ्यूजन था ये दूर हो गया होगा कि भैया कस्टमर को कोई पेमेंट नहीं करना 1.1%। ये हो सकता है कि आगे चल के इस वजह से आपको दुकानदार ये बोल दे कि भैया हमको तो चार्ज लग ही रहा है, आप इतना पेमेंट कर रहे हो, मान लो आप पंद्रह बीस हजार रुपये वहां पर पे कर रहे हो, तो दुकानदार ये बोल सकता है कि भैया हमको इसका बहुत ज्यादा पैसा वहां आगे देना पड़ेगा, है ना, 1.1% का चार्ज हम पर लग रहा है। तो हो सकता है वो आपको बोले कि एक्स्ट्रा चार्ज आप हमको दे दो, लेकिन एनपीसीआई ने बोल दिया है कि कस्टमर पे कोई चार्ज ऐसा नहीं लग रहा है। अब बात करेंगे upi की। भारत में 40 से 42% ऐसी जनसंख्या है जो upi का यूज कर रही है अभी फिलहाल, और बोला जा रहा है आगे चलकर ये 50% से ज्यादा हो जाएगी। upi यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ठीक है, गूगल पे वगैरह आप लोग जो यूज करते हो ना, ये इसी में आता है। पिछले वित्त वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर 2022 की अगर मैं बात करूं, upi ट्रांजैक्शन जो है एक ट्रिलियन को पार कर चुकी है। एक ट्रिलियन का upi ट्रांजैक्शन भारत में हो चुका है। UPI Payment पर 1 अप्रैल से आम जनता को कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है, मर्चेंट को देना है, आम जनता को नहीं देना है। शॉपकीपर, दुकानदार जो होंगे, जो आपसे पैसा लेंगे, 2000 से ज्यादा लेंगे तो उनको आगे पेमेंट करना है, आपको कुछ नहीं करना है। upi के जरिए सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन बैंक अकाउंट को लिंक करके किया जाता है। अभी फिलहाल वॉलेट से सिर्फ 1% का ही ट्रांजैक्शन होता है अभी तक, सोच लो। 99% ट्रांजैक्शन जो होता है ना, हम और आप जो 99% ट्रांजैक्शन करते हैं upi से, वो बैंक अकाउंट वाला ट्रांजैक्शन हम करते हैं, ठीक है, जिस पर कोई चार्ज नहीं है। पीपीआई वॉलेट को इंटरऑपरेबल upi इकोसिस्टम में लाया गया है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। जिसके बाद इन पर इंटरचेंज चार्ज लगेगा, कस्टमर पर कोई चार्ज नहीं, सिर्फ मर्चेंट पर इसका असर होगा। बैंक और सर्विस प्रोवाइडर के बीच होगा ये प्रावधान। जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो शॉपकीपर है, जिससे आप सामान खरीद रहे हो, जिसको आप पेमेंट कर रहे हो, उसके और बैंक के बीच में ये जो लेन देन है ये होगा, हमको इससे कोई मतलब नहीं है। अगला है एनपीसीआई। एनपीसीआई ने क्या बोला है इस बारे में? जब बहुत ज्यादा टेंशन में लोग आ गए थे, कल तो न्यूज़पेपर में बहुत बार ये पढ़ने को मिला ये आर्टिकल, ठीक है, और आज भी ये आर्टिकल छपा था, और लोगों के बीच में ये बात बहुत ज़्यादा सुनने को मिल रही थी कि भैया अब हम पैसा कैसे हैंडल करेंगे, कैसे हम ऑनलाइन पेमेंट कैसे करेंगे, ऑनलाइन पेमेंट करेंगे तो हमको 1.1% देना पड़ेगा, 2000 से ज़्यादा हमने दे दिया तो। तो यहाँ पर एनपीसीआई ने इसी प्रॉब्लम को देखते हुए खुद सामने आकर बात कही है कि भैया यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी upi जो है ये बिल्कुल फ्री है। अभी हमने इस बारे में कुछ नहीं सोचा है कि कस्टमर से एक्स्ट्रा पैसा चार्ज किया जाए, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल फ्री है। यहां जब फ्री लिख के आ गया तभी लोगों की टेंशन हो गई खत्म। फास्ट, सुरक्षित और निर्बाध है, ठीक है, सुरक्षित है, फास्ट भी है, पता ही है हमें, और निर्बाध है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। हर महीने बैंक अकाउंट के जरिए कस्टमर और मर्चेंट के लिए 8 बिलियन ट्रांजैक्शन प्रोसेस होते हैं। देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट डेटा सामने आया है एनपीसीआई के द्वारा कि हर महीने जो बैंक अकाउंट के जरिए कस्टमर और मर्चेंट के बीच में जो प्रोसेस होता है ट्रांजैक्शन, वो कितना होता है। देखो यहाँ पर 8 बिलियन ट्रांजैक्शन होते हैं जो बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं लगता है, यहाँ कोई सरचार्ज नहीं लगता है।
बैंक अकाउंट से किसी अन्य बैंक खाते में की गई पेमेंट पर कोई चार्ज नहीं है। ये वॉलेट से अगर पेमेंट करें तो चार्ज है, वो भी मर्चेंट को लगेगा, आपको नहीं लगेगा। दस बार रिपीट कर दिया मैंने, कोई कंफ्यूजन मत रखना। लेकिन प्रीपेड वॉलेट के जरिए की गई upi Payment पर मर्चेंट को चार्ज देना पड़ेगा, ठीक है। यहां भी क्लियरली लिखा है कि मर्चेंट को चार्ज देना पड़ेगा। तो I hope आपको ये पूरा टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। किसी भी तरह का डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने बहुत डिटेल में और बहुत सॉफ्टली ये चीज़ें आप लोगों को बताई कि भाई मर्चेंट को देना है, आपको नहीं देना है। अगर फिर भी आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, है ना। तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.